कभी कभी लाइफ में ऐसे मोड़ आते हैं जहाँ पे आपके अपने इस तरह से आपसे बिहेव करते हैं कि मतलब वो समझ ही नहीं पाते कि वो आपको हर्ट कर रहे हैं। आप उनको समझाते हो समझाते हो समझाते हो, लेकिन वो नहीं समझ पाते, फिर भी नहीं समझ पाते। तो आप कभी झल्ला के उनको कुछ गलत वर्ड्स बोल दो या कुछ गलत कह दो और फिर खुद गिल्टी फील करते हो। क्यों? क्योंकि आप अपने मन में अच्छे हो। ऑल्दो मैं ये नहीं कह रही दूसरा आदमी गलत है, लेकिन जो मिसअंडरस्टैंडिंग के बजाय उसको हटाने के, उसको समझने की कि क्या रूट कॉज है, उसको जड़ से ख़त्म करने के, वो आप पे ही एलिगेशंस लगाता जाता है। तो पता है क्या होता है, तब ऐसा एक मुकाम आता है जब आप सोचते हो कि नहीं, एटलीस्ट इसको कुछ तो पनिशमेंट मिले कि इसको समझ में आए कि दूसरे को आदमी दुख देता है तो कैसा लगता है। तो वो स्टेज आती है कभी कभी, पता नहीं मुझे कि वो सही है कि नहीं है। जैसे लोग कह सकते हैं कि भाई बद्दुआ देना या ये कहना कि किसी के बारे में बुरा बोलना या जो भी है, लेकिन कभी कभी इतनी ज़्यादा सैचुरेशन पॉइंट हो जाता है ना आदमी का कि वो ये सोचता है कि मतलब शायद इसको कहीं से तो अक्ल आ जाए, भगवान कुछ तो इसको अक्ल दे। तो उस चक्कर में हम लोग कभी कभी इल वर्ड्स बोल देते हैं। लेकिन ऑब्वियस सी बात है, हम उनके वेलविशर हैं, हमारी इंटेंशन ये नहीं कि उनका कुछ बुरा हो, हमारी इंटेंशन सिर्फ इतनी होती है कि वो समझें कि जिस दर्द से वो हम गुजर रहे हैं उनकी वजह से, वो समझने की कोशिश तो करें कि अगर वो गुजरते तो कैसा लगता। तो शायद कभी कभी पनिशमेंट मिलना ऊपर वालों की तरफ से, या क्या कहते हैं, ये समझना कि कैसा फील होता है वो महसूस कराना भगवान का उन लोगों को, शायद कभी कभी सही हो, क्योंकि बिना वो महसूस किए, वो दर्द महसूस किए, वो कभी समझ ही नहीं पाएंगे और वही दर्द देते रहेंगे। तो आप बताओ आपकी ओपिनियन में क्या है इसमें?